Hello and what's up my dear friends and lovely students, कैसे हैं आप सभी। मेरा नाम शमीम है और मैं आप सबका इस्तेकबाल करता हूं अपनी YouTube channel Brain-Storming Knowledge के ऊपर। और आज की इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 3 करने वाले हैं 1.2 का। तीन पार्ट्स हैं इसके, तीनों पार्ट्स को हम आज एंड करने वाले हैं, इख्तिताम पे चैप्टर को पहुंचाने वाले हैं। इस वीडियो के साथ हमारा चैप्टर जो है वो खत्म हो जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर को उठाएंगे, ठीक है। पूरा ख्याल रखना है आपको, तीनों पार्ट्स को हम आज की इस वीडियो में करने वाले हैं, ठीक है। पूरे एक शॉर्ट में कर देंगे। बट ये करने से पहले मैं ये आपसे ये उम्मीद रखता हूं कि आपने पहला और दूसरा क्वेश्चन जो है अच्छे से वो देखा होगा, अच्छे से उसको समझ के आए होंगे, ठीक है। ये बिल्कुल भी आसान नहीं है, ये कुछ भी नहीं है। और मैं बता दूं बीच में आपको कि इस चैप्टर, इस एक्सरसाइज में से ऐसे ही क्वेश्चन हमने पहले और दूसरे क्वेश्चन में भी किए हैं। इनमें से आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन डेफिनेटली आपके एग्जाम में आने वाला है, बोर्ड एग्जाम्स में। तो चलिए देरी किस बात की, हम आज के अपने इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। पहला पार्ट जो हमारा that is 1/√2। 1/√2 question क्या कह रहा है, prove that the following are irrational. हमें प्रूव करना है कि ये सारे के सारे नंबर्स जो है इरेशनल है। तो सेम प्रोसीजर रहेगा हमारा, जो भी हमारा प्रोसीजर हम करते आ रहे हैं पहले और दूसरे क्वेश्चन में, वो ही हम यहां पे भी करेंगे। 1/√2 हमारा पहला पार्ट है, तो इसको हमें प्रूव करना है कि ये इरेशनल है। तो हम क्या करेंगे, हम एज्यूम करेंगे let 1/√2 is rational. चलो कि √2 रैशनल है। अगर ये रैशनल है तो √2 को हम लिखेंगे 1 by a by b की फॉर्म में। 1/√2 जो है इसको हम a by b की फॉर्म में लिखेंगे, और a and b जो है आर को प्राइम्स, ये को प्राइम्स है। क्या है ये को प्राइम्स है। को प्राइम्स भी आपको मैंने बता दिया हुआ है। को प्राइम्स वो नंबर्स होते हैं, ठीक है, जिनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर 1 हो और उनका कोई भी उसके बगैर 1 के बगैर कोई कॉमन फैक्टर नहीं होता है। तो चलिए, अगर 1/2 a by b के बराबर हमने लिया, अब अगर हम इसको ऐसा करें √2/1 लिख ले या √2 लिख ले, इसका हमने रेसिप्रोकल कर दिया। √2/1 तो √2 ही होता है, इसका रेसिप्रोकल किया तो इस साइड से भी रेसिप्रोकल हो जाएगा b by a, ठीक है। हमें यहां से 1 हटाना था, डिनोमिनेटर में 2 था, हमें इसको एक अलग नंबर बनाना था, √2 बनाना था, ठीक है। तो अब अगर यहां पे हमने रेसिप्रोकल किया तो यहां पे भी हो जाएगा। मैथमेटिक्स जस्टिस मांगती है भाई साहब, इसमें इंसाफ करना होता है। इस साइड जो किया वही इस साइड भी करना है। यहां पे हमने उल्टा कर दी, इस साइड से भी हम उल्टा कर देंगे। तो √2 निकल के आता है b by ए के फॉर्म, ए की फॉर्म में। b by ए जो है ये एक रैशनल नंबर है, बट √2 जो है वो एक इरेशनल नंबर है, ठीक है। थ्योरम आपकी ये कहती है कि √2 इरेशनल है। क्यों इरेशनल है? और आपको ये चीज याद रखनी है कि रूट के अंदर जितने भी नंबर्स होते हैं वो सारे के सारे इरेशनल है, अदर देन जो कि परफेक्ट स्क्वायर्स हैं। फॉर एग्जांपल 4 हो गया, 36 हो गया, 25 हो गया, 64 हो गया, ऐसे नंबर्स जो हैं ये परफेक्ट स्क्वायर्स हैं। फॉर एग्जांपल मैं अगर लिखूं यहाँ पे √25, ये एक इरेशनल नंबर नहीं है, रैशनल है। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि √5 का 25 5 का स्क्वायर है तो 5 स्क्वायर और रूट कट जाएगा तो 5 बचेगा। 5 एक रैशनल नंबर है। क्लियर?
तो बाकी जो हैं जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है वो सारे के सारे इरेशनल है। तो 2 भी जो है ये भी एक इरेशनल नंबर है। तो इरेशनल रैशनल के बराबर हो ही नहीं सकता है। ये हुआ कैसे? ये हमारी रॉन्ग एजम्पशन की वजह से हुआ। तो इसलिए ये एक फैक्ट को कंट्राडिक्ट कर रहा है, ये हमारी जो गलत एजम्पशन थी उसकी वजह से ये कंट्राडिक्शन आई है। इसलिए ये जो √2 1/√2 जो है ये एक रैशनल नहीं बल्कि एक इरेशनल नंबर है। ऐसे लिखेंगे लास्ट में, b by a is a rational number, is a rational number where a and b are some integers। ये कुछ इंटीजर्स हैं, ठीक है। अगर इनका कोई वैल्यू दे तो ये रैशनल नंबर निकलेगा, और बट √2 is irrational, ठीक है। हमें पता है कि इरेशनल रैशनल के बराबर हो ही नहीं सकता। Therefore it contradicts the fact that 1 divided by root 2 is rational. Hence, we conclude that 1 by root 2 is irrational. इतना आपका ये क्वेश्चन है, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, मैं नेक्स्ट पार्ट दिखाता हूं। ओके जी, हो गया, ले लिया स्क्रीनशॉट। चलिए इसको इरेज करते हैं। अब दूसरे पार्ट पे आ जाते हैं। देखिए दूसरा पार्ट क्या है, दूसरा पार्ट क्या है, इसको मैं ऐसे ही रखूंगा फिलहाल। दूसरा पार्ट जो है आपका that is 7√5, 7√5, ठीक है। इसको हमें सॉल्व करना है, ठीक है। हम क्या करेंगे, हम ऐसे लिखेंगे let 7√5 is rational। ये हमने लेट कर दिया, ये हमने सपोज कर दिया कि 7√5 जो है ये एक रैशनल नंबर है। तो अगर ये रैशनल नंबर है इसको हम a by b की फॉर्म में लिख सकते हैं, लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते हैं? हाँ लिख सकते हैं, जबकि a और b जो है कोप्राइम्स हैं, a and b are coprimes. Clear, very good. तो 7√5 is equal to a divided by b, तो √5 को ऐसे लिखेंगे equal to a by b भी ऐसे। ये 7 जो है मल्टीप्लिकेशन में इस साइड जाने के बाद ये डिवाइड में जाएगा, तो ये बन जाएगा √5 equals to a divided by 7b, √5 equals to a divided by 7b। अब अगर आपको फिर से दिख रहा हो √5 जो है पहले क्वेश्चन में भी और दूसरे क्वेश्चन में भी हमने ये प्रूव किया कि √5 जो है इरेशनल है, तो ये इरेशनल है बट ये रैशनल है। A divided by 7b, a और b का जब कोई वैल्यू देंगे तो ये रैशनल नंबर आएगा, तो वो तो इरेशनल है, तो रैशनल इरेशनल के बराबर हो नहीं सकता। It means कि हमारी अजम्पशन गलत है और ये नंबर जो है 7√5 ये एक इरेशनल नंबर है। क्या लिखेंगे, A divided by 7b is rational where a and b are some integers। देखो कितना आसान है, ठीक है, बट लेकिन √5 is irrational, √5 is irrational। जब हमें पता है कि रैशनल इरेशनल के बराबर हो ही नहीं सकता, ठीक है, therefore it contradicts the fact that, ये कंट्राडिक्ट कर रहा है इस फैक्ट को कि 7√5 जो है भैया वो रैशनल है, ये इसको कंट्राडिक्ट कर रहा है, ये तो है ही नहीं, इसलिए हम कंक्लूड करते हैं, हेंस we conclude that कि 7√5 जो है ये एक इरेशनल नंबर है, is irrational. ठीक है, प्रोसीजर सेम रहेगा, बस आपको कुछ नंबर्स चेंज करने। एक बार आपको समझ में आ गया ना, आपको किसी चीज की जरूरत नहीं है, आप खुद कर सकते हैं। आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें, मैं तीसरा पार्ट भी यहीं पे आपको फटाफट दिखा लेता हूं। हो गया क्लियर? चलिए अब हम तीसरे पार्ट पे आते हैं। बाय the way तीसरा पार्ट अब आपको खुद आ जाना चाहिए था, ये उतना मुश्किल है नहीं, ठीक है, उसको हम ऐसे ही रखेंगे, ठीक है, सिर्फ हमें नंबर्स चेंज करने, हम नंबर्स चेंज कर लेंगे बाद में, पहले हम थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। 6 प्लस √2, 6 प्लस √2, हमें 6 प्लस √2 प्रूव करना है कि ये एक इरेशनल नंबर है, ठीक है भाई, पढ़ लो पढ़ लो, बार बार कह रहा हूं मैं कि पढ़ लो, जो चाहते हो ना वो आपको मिल जाएगा। लड़कों को मैं कह रहा हूं कि भैया पढ़ लो, जो चाहते हो ना मिल जाएगा, अगर नहीं पढ़ोगे ना तो फिर कुछ नहीं मिलेगा, आप भटकते रह जाओगे और आपकी कोई और लेके जाएगा। बस यहां ख्याल रखो, 6 प्लस √2 हमें ये प्रूव करना है, तो क्या करेंगे, सपोज या लेट करेंगे, let 6 plus √2 equal is rational. हमने सपोज किया कि 6 प्लस √2 रैशनल है। अरे समझ आ रहा है? अरे नलायको लाइक भी किया करो, कमेंट में बताया करो कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं, वीडियोस कैसी लगती हैं ये बताया करो, ठीक है, हमें ऐसे मोटिवेशन मिलती है, आप लोगों की कमेंट देख के ही समझ पाते हैं कि हमारी वीडियोस कितनी यूजफुल है आपके लिए, और अकॉर्डिंगली हम इंप्रूवमेंट करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए ये चीज किया करें, 6 प्लस √2 is rational. चलिए कि 6 प्लस √2 रैशनल है, तो अगर ये रैशनल है तो इसको हम a by b की फॉर्म में लिख सकते हैं ना, लिख सकते हैं, जबकि a and b are coprimes, ये कोप्राइम्स है। देखिए √2 तो ऐसे लिखेंगे, a plus b, a by b भी ऐसे, ये 6 जो है पॉजिटिव इंटीजर है इस साइड में, उस साइड जाने के बाद ये नेगेटिव इंटीजर बन जाएगा, जो हमने ऑलरेडी क्वेश्चन कर रखा हुआ ऐसा ही। फिर जिसके डिनोमिनेटर में कुछ ना हो उसके डिनोमिनेटर में 1, यहीं पे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, a1 is a and minus 6 b are होता है 6b, ठीक, और b1 is होता है b। √2 निकल के आता है किसके बराबर, A minus 6b divided by b। देख लीजिए भैया, दूसरे पहले ही पार्ट में हमने किया कि √2 जो है ये एक इरेशनल नंबर है, बट इस साइड में ये जो निकला a minus 6b divided by b, ये एक रैशनल नंबर है। क्या है ये? B है भैया, यहां पे थोड़ा ख्याल रखना, ये b है। अच्छा, ये रैशनल और ये इरेशनल, ये हमने पहले पार्ट में भी किया कि ये इरेशनल है, अब तीसरे पार्ट में भी हमने कर दिया कि ये इरेशनल है, ठीक है, लेकिन ये रैशनल है। ए और बी कुछ इंटीजर्स हैं, कोई वैल्यू दोगे तो ये रैशनल नंबर निकल के आएगा, बट हमें ये पता है कि रैशनल इरेशनल के बराबर हो ही नहीं सकता, तो ये कंट्राडिक्ट कर रहा है फैक्ट को, और हम ये कंक्लूड कर देते हैं फिर लास्ट में कि ये वाला नंबर जो है ये एक इरेशनल नंबर है। लिखोगे क्या, लिखोगे क्या, a minus 6 6b, ये 6 है एंड ये b है, a minus 6b divided by b is rational and root 2 is irrational। Root 2 जो है irrational है, बट हमें पता है ना, बट हमें पता है कि इरेशनल रैशनल के बराबर हो ही नहीं सकता है। Therefore it contradicts the fact that ये कंट्राडिक्ट कर रहा है इस फैक्ट को कि 6 प्लस √2 जो है कि ये रैशनल है, भाई ये कंट्राडिक्ट कर रहा है इस फैक्ट को, तो इसलिए ये हमारी अजम्पशन से ये कंट्राडिक्शन आई है, वो हमने यहाँ पे ये वो वाली लाइन नहीं लिखी है, पहले दो क्वेश्चंस में लिखी है। अब इतना लिखो एग्जाम में आपको पूरे के पूरे मार्क्स मिलेंगे। हेंस we conclude that, हम ये कंक्लूड कर रहे हैं, हम ये इख्तिताम पे पहुंच रहे हैं, हम ये कंक्लूड करते हैं कि भाई ये नंबर जो है 6 प्लस √2 ये एक इरेशनल नंबर है, is irrational. Clear? Like ठोको, जोर से ठोको और सब्सक्राइब बटन भी ठोको। नोटिफिकेशन आने के लिए, नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करो, ताकि नया चैप्टर जब हम स्टार्ट करें तो उसकी उन वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियोस कैसी लगती हैं कमेंट सेक्शन में जरूर हमें बताइएगा, ठीक है। और अगर कहीं पे कंफ्यूजन रहता है प्लीज let us know, हम आपकी वो कंफ्यूजन दूर करने के लिए भरपूर कोशिश करेंगे। आप इसका स्क्रीनशॉट लें, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।